Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं खेल चिकित्सा sports medicine के अंतर्गत पुनर्वास यानी Rehabilitation process क्या होता है और कितनी प्रकार का होता है, कितनी विधियां होती हैं, इसके बारे में पूरे डिटेल में बताने वाली हूं। दोस्तों बस आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए, सभी टॉपिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पे। दोस्तों, जैसा कि चिकित्सा शास्त्र के पितामह किसे कहा जाता है, जैसा कि आप सबको पता है चिकित्सा शास्त्र के पितामह कौन है? हिप्पोक्रेटस, यूनान के चिकित्सा शास्त्री। एंड खेल चिकित्सा शास्त्र यानी sports medicine के पितामह कौन है? तो डॉक्टर जे सी कर्नेडी है। कौन है? तो डॉक्टर जे सी कर्नेडी है। तो इस इन दोनों बात को आप ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं पुनर्वास यानी Rehabilitation process क्या है। दोस्तों, जैसा कि आप खेलते हैं, खेलते वक्त आपको चोट लग जाती है और चोट लगने के बाद आप सोचते हैं कि जल्द से जल्द कैसे मैं ठीक होकर के पुनः खेलने वाली स्थिति में आ जाए। उसी चीज़ को पुनः वापस आने को पुनर्वास यानी Rehabilitation कहते हैं। यानी कि खेल में चोट लगने के पश्चात उसे पुनः पूर्व अवस्था यानी खेलने की स्थिति में वापस लाना ही पुनर्वास या Rehabilitation process कहलाता है। जैसा कि आप समझ गए होंगे अब कि पुनर्वास क्या है। पुनर्वास यानी पुनर्वास करना। जैसे खेल खेलते समय चोटें लग गया, अब उसको ठीक करके पुनः पहले जैसी स्थिति में आ जाना यानी पुनः पहले जैसी स्थिति में वास करना, यही आपका पुनर्वास Rehabilitation process कहलाता है। पुनर्वास यानी Rehabilitation process का उद्देश्य क्या होता है? इसका उद्देश्य होता है कि पुनः खेल ट्रेनिंग एवं प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए शीघ्रता से वापस आना। चोटों के लिए यानी हल्के चोटों के लिए कुछ तीव्रता एवं अल्प अवधि की व्यायामों से पुनर्वास प्रारंभ करते हैं, जबकि गंभीर चोटें हैं तो गंभीर चोटों के लिए निम्न या मध्यम तीव्रता व्यायाम प्रारंभ करके उच्च तीव्रता वाले व्यायाम तक जाते हैं। पहले धीरे धीरे व्यायाम करेंगे, फिर तेजी तेजी से व्यायाम करेंगे जब गंभीर चोट है तो। अब हल्के चोट है तो पहले कुछ हल्के हल्के व्यायाम और अल्प अवधि तेजी तेजी से व्यायाम करेंगे।
ठीक, अब Rehabilitation process यानी पुनर्वास के बारे में तो आप समझ गए, यानी पुनर्वास करना, पुनः पहले वाले स्थिति में आना, यही पुनर्वास है। अब पुनर्वास की विधियां कितनी है दोस्तों, ये वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पुनर्वास की तीन विधियां होती हैं। कौन कौन सी? व्यायाम विधियां यानी करेक्टिव एक्सरसाइज, फिर दूसरा मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियां, फिर तीसरा चिकित्सा विधियां। ये तीन विधियां होती हैं पुनर्वास की दोस्तों। बड़ी कंफ्यूजन होता है, बहुत लोगों को पता नहीं होता है। तो पुनर्वास की इन तीन विधियों को आप गांठ बांध लीजिए, यही पुनर्वास की तीन विधियां हैं। अब इन तीनों विधियों के बारे में स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं। तो पहला विधि क्या है? व्यायाम विधियां, यानी करेक्टिव एक्सरसाइज हम करेंगे। तो व्यायाम विधियां में क्या होगा? सामान्य व्यायाम और विशिष्ट व्यायाम यानी जनरल एक्सरसाइज एंड विशिष्ट स्पेसिफिक एक्सरसाइज करेंगे। जैसा कि सबसे पहले बात करते हैं सामान्य व्यायाम यानी जनरल एक्सरसाइज के बारे में। इसके अंतर्गत हल्के व कम गति वाले व्यायाम आते हैं। इसमें ऐसे व्यायाम का प्रयोग किया जाता है जिससे चोटिल अंग पर अधिक दबाव न पड़े, यानी हल्के व कम गति वाले व्यायाम का प्रयोग किया जाता है सामान्य व्यायाम में, जनरल एक्सरसाइज में। जैसे पैदल चलना, बैठकर धीरे धीरे व्यायाम करना, यानी इसमें नई चोटें, एक्यूट इंजरी में अधिक प्रयोग होता है सामान्य व्यायाम, जो तुरंत की लगी चोटें होती हैं नई चोटों में। नेक्स्ट है विशिष्ट व्यायाम, स्पेसिफिक एक्सरसाइज। विशिष्ट व्यायाम स्पेसिफिक एक्सरसाइज है तो चोट पुरानी होने पर यानी पोस्ट एक्यूट या क्रोनिक इंजरी, यानी कि चोट का 48 घंटा या 48 घंटा से ज़्यादा हो जाने पर सामान्य व्यायाम के बाद विशिष्ट व्यायाम का प्रयोग कर, करते हैं। जैसे कि इसमें सरल से जटिल रूप में मशीनों का भी प्रयोग, जब सरल से जटिल रूप में व्यायाम किया जाता है और सिंपल टू कॉम्प्लेक्स रूप में यानी और मशीनों का भी प्रयोग किया जाता है। और स्पेसिफिक व्यायाम को दो भागों में बांटा जाता है, एक्टिव एंड पैसिव। एक्टिव यानी बिना बाहरी मदद से किया जाता है और पैसिव बाहरी मदद से व्यायाम किया जाता है। एक्टिव एक्सरसाइज यानी बिना बाहरी मदद से एक्सरसाइज के अंतर्गत स्ट्रेचिंग व्यायाम एक्सरसाइज आते हैं, जो स्ट्रेच किया जाता है।
सभी योगासन, आसन इसमें आ जाते हैं एंड जो स्ट्रेचिंग व्यायाम किए जाते हैं एंड पेशी एक्सरसाइज जो बाहरी मदद से किया जाता है, इसमें शक्तिवर्धक व्यायाम यानी स्ट्रेंथिक एक्सरसाइज आते हैं, जैसे आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक एक्सरसाइज। ये विभिन्न उपकरणों को अपनाकर, जैसे वजन का प्रयोग करके, साइकिल का प्रयोग करके, ट्यूब का प्रयोग करके, स्प्रिंग का प्रयोग करके, अन्य मशीनों के द्वारा भी किया जाता है। दोस्तों, आइसोमेट्रिक, आइसोटोनिक, आइसोकाइनेटिक के बारे में मैं पूर्व वीडियो में बता चुकी हूँ, इसे आप चैनल में जा कर के देख सकते हैं। मांसपेशियों एवं स्पोर्ट ट्रेनिंग वाले Playlist में जा कर के इस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था व्यायाम विधियाँ यानी कि पुनर्वास की प्रथम विधि। और दूसरा विधि क्या होता है, मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियाँ, यानी कि उसको सांत्वना देंगे कि चिंता की कोई बात नहीं है, तुम अति शीघ्र ठीक हो जाओगे। उसकी इच्छा शक्ति को बढ़ाएंगे, जिससे कि खिलाड़ी की इच्छा शक्ति व आत्मविश्वास बना रहे। तीसरी विधि है चिकित्सा विधियां यानी ट्रीटमेंट मेथड। इसमें दो विधियों का प्रयोग किया जाता है चिकित्सा विधियों में। चिकित्सा विधियों में भी, ट्रीटमेंट मेथड में भी दो विधियों का प्रयोग किया जाता है, प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड, दूसरा फिजियोथेरेपी यानी कायिक चिकित्सा। तो पहले फर्स्ट एड किया जाता है। फर्स्ट एड में क्या होता है कि फर्स्ट यानी सबसे पहले चिकित्सा, इसके प्रयोग, इस शब्द का प्रयोग, फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सबसे पहले सेंट जॉन एम्बुलेंस एसोसिएशन द्वारा किया गया। प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड तीव्र चोट, एक्यूट इंजरी के तुरंत बाद किया जाता है, जो यानी चोट लगने के तुरंत बाद प्राथमिक उपचार किया जाता है। प्राथमिक उपचार की विधि को पी आर आई सी ई एस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है प्राथमिक उपचार में। इसको थंब रूल भी कहा जाता है। और P R I C E S का मतलब होता है पी से प्रोटेक्शन यानी चोटिल भाग का रखा बचाव करना, आर से रेस्ट यानी चोटिल भाग को आराम देना पंद्रह से बीस मिनट तक, आई से आइस यानी चोटिल भाग पर बर्फ प्रयोग करना, सी से कंप्रेजन यानी चोटिल भाग से पहले भाग को हृदय की तरफ वाले भाग को दबाना, जिससे उस भाग का रक्त संचरण रुक जाए और दर्द कम हो, सूजन भी कम हो, इसके लिए टोनिक बैंडेज का प्रयोग किया जाता है। किस बैंडेज का प्रयोग किया जाता है? टोनिक टोनिक बैंडेज का प्रयोग किया जाता है। ई से एलिवेशन यानी चोटिल भाग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। एस से सपोर्ट यानी चोटिल भाग को किसी चीज से सहारा देना जिससे कि वह ज़्यादा हिले डुले न। और ये था फर्स्ट एड यानी प्राथमिक उपचार एंड चिकित्सा विधियाँ ट्रीटमेंट मेथड का दूसरा प्रकार है फिजियोथेरेपी, जिसे हम कायिक चिकित्सा भी कहते हैं। फिजियोथेरेपी यानी कायिक चिकित्सा। जब दोस्तों चोट लगने के बाद सबसे पहले तो प्राथमिक उपचार किया जाता है, उसके बाद ही हम दूसरा चिकित्सा करते हैं। तो फर्स्ट प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड के पश्चात जब चोट पुरानी हो जाती है, पोस्ट एक्यूट या क्रोनिक इंजरी हो जाती है, यानी चौबीस अड़तालीस या अड़तालीस घंटे से ज़्यादा समय का जब चोट हो जाता है तो इसका फिजियोथेरेपी का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों फिजियोथेरेपी प्राचीन काल में इसका प्रयोग ज़्यादा होता था। चिकित्सा शास्त्र के पितामह जैसा कि हम बताएं हिपोक्रेटस थे। प्राचीन काल में फिजियोथेरेपी का ज़्यादा प्रयोग होता था। इसमें निम्न विधियों का प्रयोग किया जाता है फिजियोथेरेपी में, जैसा कि इसमें हाइड्रोथेरेपी। हाइड्रोथेरेपी में क्या होता है कि इसमें जल से संबंधित प्रतिक्रिया किया जाता है, चिकित्सा किया जाता है, जैसे कि गर्म पानी और ठंडे पानी का प्रयोग करके। इन सभी के बारे में मैं डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि हाइड्रोथेरेपी क्या है, वैक्स थेरेपी क्या है। तो हाइड्रोथेरेपी में जल से संबंधित चिकित्सा किया जाता है गर्म पानी या ठंडा पानी का प्रयोग करके। वैक्स थेरेपी दूसरा है, वैक्स थेरेपी यानी कि मोम से संबंधित चिकित्सा। तीसरा इलेक्ट्रोथेरेपी यानी विद्युत से संबंधित चिकित्सा। साउंड थेरेपी यानी ध्वनि से संबंधित चिकित्सा। लाइट थेरेपी यानी प्रकाश से संबंधित। वेव थेरेपी यानी तरंगों से संबंधित। मैग्नेटिक थेरेपी यानी कि चुंबकीय से संबंधित चिकित्सा। एरोमा थेरेपी यानी सौंदर्य से संबंधित चिकित्सा। मड थेरेपी यानी मिट्टी से संबंधित चिकित्सा, मिट्टी के द्वारा। योगा थेरेपी यानी योग के द्वारा चिकित्सा। एक्सरसाइज थेरेपी यानी करेक्टिव एक्सरसाइज के द्वारा, अभ्यास के द्वारा चिकित्सा। मसाज थेरेपी यानी मसाज के द्वारा। स्टीम थेरेपी यानी स्टीम यानी भाप, भाप के द्वारा चिकित्सा। तो दोस्तों ये इन सभी चिकित्सा जिसमें hydrotherapy, physiotherapy, hydrotherapy, electrotherapy, wax therapy, इन सभी के बारे में नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल में बताऊंगी। बस मैं इस वीडियो में पुनर्वास यानी Rehabilitation क्या है, इसकी कितनी विधियां हैं, इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया। तीन विधियां हैं, व्यायाम विधियां, मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियां, चिकित्सा विधियां, इन तीनों के बारे में मैंने इस वीडियो में बताया है, जो आपको समझ में आया होगा। दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जो फिजियोथेरेपी फर्स्ट एंड फिजियोथेरेपी के टॉपिक्स हैं उसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। एंड दोस्तों उसके बाद इसको पूरा करने के बाद जो डोपिंग का टॉपिक है, डोपिंग से रिलेटेड सभी टॉपिक्स क्लियर करूंगी। उसके बाद जितने भी टेस्ट एंड मेजरमेंट से संबंधित टॉपिक्स हैं उन सब के बारे में स्टेप बाय स्टेप वीडियो बनाऊंगी। बस आप मेरे चैनल पे लगातार बने रहिए दोस्तों, क्योंकि आपका मोटिवेशन ही मेरा मार्गदर्शन करेगा, जिससे मैं और अच्छे से कार्य कर सकूंगी। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।